फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आई होप कि आप अच्छे होंगे। और मैं विक्रम आज एक इम्पोर्टेंट टॉपिक पर बात करने वाले हैं और वह टॉपिक है जानवरों को समर्पित वर्ष के महत्वपूर्ण दिन। तो दोस्तों, जो साल भर में जो दिवस मनाए जाते हैं, जो मुख्य रूप से पशु पक्षियों या जानवरों से संबंधित होते हैं, तो आज हम उनके बारे में बात करेंगे। और लगभग साल भर में मनाए जाने वाले जो भी दिवस हैं जो पक्षी पशु पक्षियों से रिलेटेड हैं, तो आज हम उनके बारे में बात करेंगे। दोस्तों, विशेष रूप से ये उन जानवरों को जिनसे संबंधित दिवस मनाया जाता है, तो उसके विशेष रूप से उनके संरक्षण के लिए मनाया जाता है। तो संरक्षण के तौर पर एक दिवस मनाया जाता है और दिवस बहुत इंपॉर्टेंट होता है, चाहे कोई सी भी कंपटीशन की एग्ज़ाम हो वह अवश्य आता है। जिसमें मुख्य रूप से देखें तो MP POLICE कांस्टेबल जो मार्च में आपकी एग्ज़ाम होने वाली है, उसके दृष्टि से ये क्वेश्चन बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं। तो बात करते हैं दोस्तों पहले तो 20 जनवरी 20 जनवरी को जो है पेंगुइन जागरूकता दिवस। तो जो पेंगुइन है तो उनके संरक्षण या बचाव के लिए जो है 20 जनवरी को पेंगुइन जागरूकता दिवस मनाया जाता है। इसके बाद बात करें तो इकतीस जनवरी इकतीस जनवरी को जो है अंतर्राष्ट्रीय जेबरा दिवस। तो 20 जनवरी को तो पेंगुइन जागरूकता दिवस हो गया। इसके बाद देखें इकतीस जनवरी तो अंतर्राष्ट्रीय जेबरा दिवस। इसके बाद फरवरी तो विश्व पेंगोलिन दिवस तीसरा शनिवार। दोस्तों, फरवरी का जो तीसरा शनिवार होता है उसे विश्व पेंगोलिन दिवस के तौर पर मनाया जाता है। इसके बाद देखें नेक्स्ट क्वेश्चन तो सत्ताईस फरवरी सत्ताईस फरवरी को जो है अंतर्राष्ट्रीय ध्रुवीय भालू दिवस मनाया जाता है। तो सत्ताईस फरवरी को जो इम्पोर्टेंट है वह है ध्रुवीय भालू दिवस। इसके बाद बात करते हैं तीन मार्च विश्व वन्य जीव दिवस। तो तीन मार्च को जो है विश्व वन्य जीवस वन्य जीव दिवस के तौर पर मनाया जाता है। इसके बाद 20 मार्च 20 मार्च को जो है विश्व गोरैया दिवस, 20 मार्च को जो है विश्व गोरैया दिवस मनाया जाता है। इम्पोर्टेंट क्वेश्चन चल रहे हैं दोस्तों सभी, इसलिए आप अच्छी तरह इसको ध्यान में रखें। इसके बाद देखिए 20 मार्च, तो 20 मार्च को जो है डे, जो दिवस है वह है मेंढक दिवस। तो 20 मार्च मेंढक दिवस के तौर पर जाना जाता है। और 11 अप्रैल, दोस्तों 11 अप्रैल को अगर हम देखें तो राष्ट्रीय पालतू दिवस, राष्ट्रीय पालतू दिवस जो है 11 अप्रैल को मनाया जाता है। इसके बाद 14 फरवरी, चौदह सॉरी चौदह अप्रैल, चौदह अप्रैल को जो है डॉल्फिन डे। दोस्तों डॉल्फिन के संरक्षण के लिए मुख्य रूप से 14 अप्रैल को डॉल्फिन डे के रूप में मनाया जाता है। इसके बाद चौबीस अप्रैल, चौबीस अप्रैल को अगर हम देखें तो प्रयोगशाला जानवरों के लिए विश्व दिवस मनाया जाता है। इसके बाद मई का दूसरा शनिवार, तो मई का दूसरा शनिवार जो है प्रवासी पक्षियों के संरक्षण के लिए मनाया जाता है। इसके बाद 15 मई तो 15 मई कंगारू देखभाल जागरूकता दिवस। तो अंतर्राष्ट्रीय कंगारू देखभाल जागरूकता दिवस जो है 15 मई को मनाया जाता है। इसके बाद 23 मई तो यह है विश्व कछुआ दिवस जो कि इम्पोर्टेंट है 23 मई को। इसके बाद 21 जून तो यह है विश्व जिराफ दिवस। तो विश्व जिराफ दिवस जो है 21 जून को मनाया जाता है। इसके बाद 22 जून तो विश्व ऊँट दिवस। इसके बाद देखें 29 जुलाई। 29 जुलाई को जो है अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस। तो इम्पोर्टेंट है दोस्तों 29 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस के तौर पर मनाया जाता है। देखें इसके बाद तो 8 अगस्त 8 अगस्त को विश्व बिल्ली दिवस के तौर पर मनाया जाता है। और इसके बाद 10 अगस्त यानी 10 अगस्त को जो है विश्व शेर दिवस। बाघ दिवस अलग है दोस्तों और शेर दिवस अलग है। शेर दिवस जो है 8 अगस्त को मनाया जाता है और बाघ दिवस जो है 29 जुलाई को मनाया जाता है। तो दोनों ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं, तो इसलिए ध्यान में रखें। इसके बाद देखें तो 12 अगस्त 12 अगस्त को विश्व हाथी दिवस। तो जो तीनों डेट हैं, जो 8 अगस्त 10 अगस्त और 12 अगस्त, पहला बिल्ली दिवस, शेर दिवस और हाथी दिवस, तो ये भी इम्पोर्टेंट है। इसके बाद अंतर्राष्ट्रीय ओरंगुटान दिवस, तो ओरंगुटान दिवस जो है 19 अगस्त को मनाया जाता है। इसके बाद 3 सितंबर शनिवार को जो है अंतर्राष्ट्रीय लाल पांडा दिसंबर, यानी तीसरे सितंबर शनिवार को तो है लाल पांडा दिवस के तौर पर मनाया जाता है। इसके बाद 22 सितंबर तो विश्व राइनो दिवस, तो यानी जो विश्व गेंडा दिवस जो मनाया जाता है 22 सितंबर को मनाया जाता है। इसके बाद 23 अक्टूबर तो अंतर्राष्ट्रीय हिम तेंदुआ दिवस। इसके बाद 4 दिसंबर अंतर्राष्ट्रीय चीता दिवस और 14 दिसंबर अंतर्राष्ट्रीय बंदर दिवस। तो I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा और आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। Thanks for watching. मिलते हैं ऐसी ही नई अपडेट्स के साथ।